Hello everyone, welcome to the channel the Zorawar classes. आप सभी का स्वागत है आज की हमारी साइकोलॉजी सीरीज की थर्ड क्लास में। माय डियर फ्रेंड्स, इस क्लास में आज हम अपने बचे हुए स्कूल जो हैं वो कंप्लीट करने वाले हैं। गेस्टाल्ट, बिहेवियरिज्म, साइकोएनालिसिस, ह्यूमनिज्म और कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव। हमने अपनी सेकंड क्लास में स्ट्रक्चरलिज्म और फंक्शनलिज्म कंप्लीट कर लिए हैं। My dear friends, if you are preparing for any teaching exam, KVS, DSSB, NVS, supertet, REET और any other TET exam, ctet, uptet, htet, तो भाई लोग ये सीरीज आप लोगों के लिए एक वरदान साबित होने वाली है। ये मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये पहला मौका है जब यूट्यूब पे आपको प्रॉपर कंटेंट प्रोवाइड किया जा रहा है फ्री ऑफ कॉस्ट, जैसे कि आपको किसी बड़े-बड़े इंस्टीट्यूट में पेड कोर्स में दिया जाता है या उससे भी अच्छा हो सकता है जितना मैं लगा हुआ हूं, कर रहा हूं। ये थर्ड क्लास है, आप इसको देख सकते हैं, आप जाके पहली और दूसरी क्लास देख सकते हैं। हमारा कंटेंट जो है वो एनसीईआरटी बेस्ड होगा। एनसीईआरटी से हम अपना सारा कंटेंट उठा रहे हैं। उसके साथ साथ हम तीन ऑथर्स को भी ले रहे हैं, अरुण कुमार सिंह, अनीता वुल्फॉक्स और लॉरा ईबर्ग। इन चारों का जो समावेशन है वो इस कंटेंट में डाला गया है। और सबसे बड़ी चीज़ है भाई, ये आपको फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है। मंडे टू फ्राइडे रात नौ बजे आपको साइकोलॉजी की क्लास मिलेगी। सिक्सटी टू सेवेंटी या सेवेंटी टू एटी क्लासेस की ये वीडियो रहेगी। तो प्लीज़ अगर आप अपनी साइकोलॉजी और ज़्यादा अच्छा करना चाहते हैं, आपकी पहले से अच्छी है, सो आप हमारे साथ यहाँ पे जुड़ सकते हैं। चलिए फ्रेंड्स, आज का अपना सेशन स्टार्ट करते हैं। सबसे पहली चीज़ हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने लास्ट क्लास में क्या पढ़ा था। हमने पढ़ा था जी स्ट्रक्चरलिज्म, संरचनावाद, फर्स्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी। अगर आपसे पूछा जाता है कि फर्स्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी क्या है, तो आपका आंसर होगा सिंपल सा, स्ट्रक्चरलिज्म, संरचनावाद जो है फर्स्ट स्कूल ऑफ साइकोलॉजी। 1879 में विलियम वुंट ने जर्मनी में पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला खोली। ठीक है जी, इसीलिए संरचनावाद के जो फादर हैं, जो जनक हैं, वो विलियम वुंट कहे जाते हैं। Who is the father of structuralism? William Wundt, क्योंकि 1879 में जर्मनी में उन्होंने पहली मनोवैज्ञानिक प्रयोगशाला की स्थापना की। उसके बाद बात आती है कि ये संरचनावाद है क्या। भैया ये है आपका स्ट्रक्चर ऑफ माइंड, सिंपल सी बात है, है ना, स्ट्रक्चर ऑफ माइंड। अब स्ट्रक्चर ऑफ माइंड से सर समझ नहीं आया, देखिए स्ट्रक्चर ऑफ माइंड से आप समझिए बिल्डिंग ब्लॉक्स ऑफ माइंड, या मैं कहूं एलिमेंट्स ऑफ माइंड। छोटी छोटी अलग चीजें होती हैं, आपकी अलग अलग फीलिंग्स होती हैं, आपकी अलग अलग क्या होती है फीलिंग्स होती है आपकी चेतना में, आपके दिमाग में, आपके मन की चेतना में अलग अलग फीलिंग्स होती हैं। एंगर होता है, थॉट्स होते हैं, प्यार होता है, सारी अलग अलग चीजें होती हैं। तो ये जो स्ट्रक्चर है माइंड का, आपका जो एलिमेंट्स है, जो बिल्डिंग ब्लॉक्स है, इसी को क्या कहा गया है, इसी को कहा गया है स्ट्रक्चर ऑफ माइंड, और इसी को कहा गया है आपका स्ट्रक्चरलिज्म, संरचनावाद। अलग अलग चीजें, अलग अलग एलिमेंट्स, हर चीज की अलग, हर चीज की अलग। अब बात करते हैं जी फंक्शनलिज्म, प्रकारवाद। ये कब आया? ये आया 1895 में। इसके जनक कौन थे? इसके जनक थे आपके विलियम विलियम जेम्स, ठीक है। 1895 में विलियम जेम्स जो कि एक अमेरिकन थे अमेरिका में, उन्होंने भी साथ-साथ में संरचनावाद के थोड़े बहुत साथ, मतलब वही 1879 से 95 में इन्होंने भी एक प्रयोगशाला की स्थापना की। कहां पे? अमेरिका में। William James, father of functionalism. अब भैया ये क्या है, ये फंक्शनलिज्म क्या चीज है? अब देखिए फंक्शनलिज्म में और संरचनावाद में ज्यादा फर्क नहीं है। फंक्शनलिज्म और संरचनावाद में ज्यादा फर्क नहीं है। दोनों ने काम कॉन्शियसनेस पे किया था, चेतन मन पे ही दोनों ने काम किया था। बट यहां पे स्ट्रक्चरलिज्म कहता है कि भैया स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर ऑफ माइंड क्या है, वो एलिमेंट्स जो अलग-अलग हैं उन पे काम करना है मुझे, तो मन के स्ट्रक्चर को जानना है। लेकिन फंक्शनलिज्म कहता है कि मुझे फंक्शन पता करना है कि ये दिमाग, ये मन जो है किस तरीके से काम करता है, प्रोसेस क्या है इसका। यहां पे आपको पता होगा कि इंट्रोस्पेक्शन, इंट्रोस्पेक्शन विधि का यूज किया जाता है, ठीक है। अब इंट्रोस्पेक्शन विधि का दोष क्या था कि ये वैलिड नहीं थी, रिलायबल नहीं थी, वैध नहीं थी, विश्वसनीय नहीं थी, इसको बच्चों पे यूज नहीं कर सकते थे हम लोग, इस पे, इसको हम जानवरों पे प्रयोग नहीं कर सकते थे, तो ये रिलायबिलिटी नहीं थी, इसकी वैधता बिल्कुल भी नहीं थी। ये कहते हैं, फंक्शनलिज्म कहता है कि जी हम तो ऑब्जर्व मेथड को यूज करेंगे, ऑब्जर्वेशन मेथड यूज करेंगे, जिससे कि वैधता और विश्वसनीयता बढ़े। तो difference between both these schools are, ये कहते थे कि हमारा जो मेथड ऑफ, अ, एक्सपेरिमेंट है वो इंट्रोस्पेक्शन है, ठीक है। इंट्रोस्पेक्शन, अपने आप से बात करो, आपने आज क्या गलतियां की, मतलब अपने आप से सारी चीजें पूछनी है। लेकिन फंक्शनलिज्म में क्या हो गया, ऑब्जर्व आ गया। ऑब्जर्व करो सामने वाले को, जब पता लगेगा आपको कि इसके मन में क्या चल रहा है, क्या चीजें ये सोच रहा है, किस तरीके से कर रहा है। बात क्लियर हुई जी। Function of mind is functionalism with observe, uh, observational method and structure of mind, building blocks of mind, elements of mind, अलग अलग, अलग अलग सारी चीजें, अलग अलग सारी चीजें, थॉट्स जो हैं, this, uh, with introspection method is called structuralism, संरचनावाद। ठीक है जी, एक रिकैप हो गया आपका छोटा सा। और अगर आप पूरा प्रॉपर आपको पढ़ना है इस बारे में तो आप, अ, वीडियो नंबर 2 जो है हमारी स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी का फर्स्ट पार्ट, उसको जाके देखें, वहां पे आपको समझ आ जाएगा। अब हम बात करेंगे गेस्टोल्ट पर्सपेक्टिव की, गेस्टोल्ट साइकोलॉजी की, ठीक है। अब देखिए आ जाते हैं हम गेस्टोल्ट साइकोलॉजी पे। गेस्टोल्ट साइकोलॉजी ट्वेंटी सेंचुरी की स्टार्टिंग में, बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में जो, आ, आपके, आ, आगे लेके गए गेस्टोल्ट साइकोलॉजी को, वो थे आपके मैक्स वर्दमियर। आपने इनका नाम जरूर सुना होगा, जो चिंपैंजी वाला हम, आ, एक लर्निंग में अधिगम में पढ़ते हैं, चिंपैंजी वाला इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग, उसमें आपने वर्दमियर, कोहलर, कोफका, लेविन, ये चार नाम थे। वर्दमियर, कोहलर, कोफका और लेविन, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट है, जो सबसे इसको आगे लेके गए थे वो थे आपके वर्दमियर। ठीक है, मेन बंदे कौन कहे जाते हैं? वर्दमियर, वरना नाम चारों का आता है, वर्दमियर, कोहलर, कोफका, लेविन। अब भैया गेस्टोल्ट साइकोलॉजी आई कहां से? देखिए ये एक नया पर्सपेक्टिव था, कहा गया गेस्टोल्ट साइकोलॉजी, और ये जर्मनी में ही आया as a reaction to the structuralism by Wundt. जो वुंट ने 1879 में आपका स्ट्रक्चरलिज्म दिया था, संरचनावाद दिया था, उसी के रिएक्शन में, उसी की प्रतिक्रिया में गेस्टोल्टवादी आए। वो कहते हैं जी हम आपसे बिल्कुल सहमत नहीं है। क्यों सहमत नहीं है? देखिए ये इसलिए सहमत नहीं है, ये कहते हैं according to Gestalt thinkers the whole is greater than the sum of its parts. हमने स्ट्रक्चरलिज्म में क्या पढ़ा, संरचनावाद में क्या पढ़ा, ब्लो, आ, आ, क्या कहते हैं, building blocks of mind, elements of mind, अलग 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 सारी चीजें क्या है, अलग अलग। वो बात करते हैं पार्ट्स की, लेकिन गेस्टोल्ट साइकोलॉजी जो है, गेस्टोल्ट साइकोलॉजी जो है वो होल की बात करता है, एक साथ सब कुछ एक साथ, मुट्ठी बंद तो जीत जाएंगे, मुट्ठी खुल जाएगी, अलग अलग उंगलियां हो जाएंगी सारी, तो हार जाएंगे। वही वाली बात है कि एक एक भाई अलग अलग चीजें काम कर रहे हैं, वो उनसे नहीं हो रहा है, लेकिन जब पांचों ने एक साथ काम किया तो वो हो गया। तो गेस्टोल्ट साइकोलॉजी किस चीज पे काम करता था? एज अ होल पे, संपूर्ण होना चाहिए भाई। देखिए यहां पे फिर कहा इन्होंने, rather than breaking down the thoughts and behaviour to their small elements, smallest elements, जो कि आपका स्ट्रक्चरलिज्म संरचनावाद करता था, the Gestalt psychologist believe that you must look at the whole of experience. एक साथ पूर्ण चीज देखिए आप, विचारों और व्यवहारों को उनके सबसे छोटे तत्वों में ना तोड़ने के बजाय गेस्टोल्ट मनोवैज्ञानिकों का मानना था कि आपको पूरे अनुभवों को देखना चाहिए। सिर्फ इतनी सी बात जाननी है आपको, बाकी ये बहुत बड़ी लर्निंग है, इनसाइट थ्योरी ऑफ लर्निंग है, वो हम लोग आने वाले टाइम में जब लर्निंग करेंगे तब पढ़ेंगे। तो गेस्टोल्ट साइकोलॉजी क्या थी? गेस्टोल्ट साइकोलॉजी संरचनावाद जो थे, संरचनावादी जो थे, उनके बिल्कुल अपोजिट थी। वो कहती थी आप देखते हैं अलग-अलग चीजों को, आप पार्ट्स में देखते हैं चीजों को, हम देखते हैं एज अ होल। ठीक है, गेस्टोल्ट साइकोलॉजी में इससे ज्यादा नहीं समझना आपको कुछ भी, चार नाम याद रखने हैं आपको, वर्दमियर, कोहलर, कोफका एंड लेविन। बीसवीं शताब्दी की शुरुआत में ये लोग आए थे और ये बिल्कुल अपोजिट थे किसके? संरचनावाद के। और मैंने आपको बताया भी था कि जब भी कोई नई चीज आती है, सबसे पहले क्या आया? संरचनावादी आए ना, तो उनके क्रिटिसिज्म जरूर होगा, उसके क्रिटिसिज्म के जवाब में क्या आया? फंक्शनलिज्म आया। अब इन दोनों के जवाब में क्या आया आपका? गेस्टोल्टवादी आया। इन्होंने कहा जी नहीं, हम भी आपकी सोच से सहमत नहीं हैं। चलिए अब आते हैं जी आगे, 1910 के पास अराउंड नाइनटीन टेन, उन्नीस सौ दस के आसपास हमारे भैया वॉटसन जी आए। ये कौन थे? ये भी अमेरिकन थे, ठीक है। वॉटसन जी कौन थे? अमेरिकन थे। और इन्हें फादर ऑफ बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद के पिताजी भी कहा जाता है। और ये आपकी फर्स्ट फोर्स ऑफ साइकोलॉजी भी है जो मैंने आपको पढ़ाई थी सेकंड क्लास में। सेकंड क्लास की सबसे पहली चीज यही पढ़ाई थी, तो ये भी याद रखना है, बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद is first force of psychology. उन्नीस सौ दस, अ, के आसपास जो है व्यवहारवाद आया और ये कहते थे, जॉन वॉटसन ने कहा कि मनोविज्ञान के विषय के रूप में मन और चेतना के विचारों को खारिज कर देना चाहिए। ये फंक्शनलिज्म और स्ट्रक्चरलिज्म दोनों से सहमत नहीं थे, ये दोनों से ही सहमत नहीं थे, क्योंकि दोनों की दोनों चीजें जो हैं कॉन्शियसनेस पे काम करती थी, माइंड पे और कॉन्शियसनेस पे काम करती थी। ये कहते हैं कि किसी के मन में क्या चल रहा है आप उसके चेतन मन से, उसकी कॉन्शियसनेस से कैसे समझ सकते हो? हम नहीं समझ सकते। इसीलिए जे बी वॉटसन कहते हैं कि अगर आपको किसी के मन को समझना है तो आपको उसके बिहेवियर को समझना होगा, उसके व्यवहार को समझना होगा। So study of behaviour, uh, study of behaviour यानी कि व्यवहार का अध्ययन ही आपका बिहेवियरिज्म कहलाता है, व्यवहारवाद कहलाता है। ये चीज हमने फर्स्ट वीडियो में भी जानी थी जब मैंने फर्स्ट वीडियो में आपको पढ़ाया था। So for Watson, mind is not observable and introspection is a subjective because it can not be verified by any other observer. देखिए मैंने आपको क्या कहा कि यहाँ पे जो माइंड, जब हम सन-, आ, आपकी, अ, स्ट्रक्चरलिज्म की बात करते हैं तो जो माइंड है, जो हमारा मन है, वो क्या है? ऑब्जर्वेबल नहीं है। ऑब्जर्वेबल नहीं है ना, मन को हम देख नहीं सकते कि किसी के मन में क्या चल रहा है, नहीं देख सकते। पहली चीज तो, पहली त्रुटि, त्रुटि तो ये हो गई इसमें, पहला एरर तो ये हो गया। और फिर स्ट्रक्चरलिज्म कहता है कि जी हम तो इंट्रोस्पेक्शन मेथड यूज करते हैं, और इंट्रोस्पेक्शन मेथड क्या है? सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिविटी समझाया था ना मैंने उस दिन आपको, सब्जेक्टिविटी और ऑब्जेक्टिविटी। सब्जेक्टिविटी क्या है? सबकी अलग अलग हो सकती है, आज अलग है, कल अलग है, परसों अलग है, तरसों अलग है। लेकिन जब हम बात करते हैं ऑब्जेक्टिविटी की, जो कि फंक्शनलिज्म में आया, ऑब्जेक्टिविटी फैक्ट होता है, वो वही रहेगा। अगर सूरज ईस्ट से निकलना है तो ईस्ट से ही निकलेगा। तो यहां पे इन्होंने यही कहा वॉटसन ने कि भैया जो आपका स्ट्रक्चरलिज्म था ना तो वो ऑब्जर्वेबल था, और वो जो उनकी मेथड था इंट्रोस्पेक्शन वो सब्जेक्टिव थी, उस वो वेरीफाइड नहीं थी, it can not be verified. तो हमें कुछ ऐसी चीज लानी पड़ेगी जो कि वेरीफाइड हो, उसको हम ऑब्जर्व कर सकें और उससे हमें पता लगे कि किसी के मन में क्या चल रहा है। तो इसीलिए इन्होंने कहा कि व्यवहार का अध्ययन कीजिए। According to him, scientific psychology must focus on what is observable and verified.
वेरीफाई होना चाहिए, वैलिड होना चाहिए, रिलायबल होना चाहिए और उसको हम ऑब्जर्व कर सकें। उनके अनुसार वैज्ञानिक मनोविज्ञान को इस बात पर ध्यान देना चाहिए कि क्या देखा जा सकता है और क्या सत्यापित किया जा सकता है। आपको पता होगा स्टार्टिंग में साइकोलॉजी मनोविज्ञान किसका अंग था, किसका भाग था? फिलोसफी का। 1879 के बाद से ये चीजें अलग होनी स्टार्ट हुई फिलोसफी से। लेकिन जैसे ही फर्स्ट स्कूल आया आपका स्ट्रक्चरलिज्म, संरचनावाद, उसके फिर क्रिटिसिज्म हुआ, फंक्शनलिज्म आया, गेस्टाल्ट साइकोलॉजी आपकी आई, और फिर आता है आपका बिहेवियरिज्म। ये अलग-अलग थॉट्स होते थे हर मनोविज्ञान के। देखिए आपका थॉट अलग हो सकता है किसी चीज को लेके, मेरा अलग हो सकता है, तो इसी वजह से अलग-अलग स्कूल्स भी बने, अलग-अलग थॉट्स मनोविज्ञान के। भाई आप किसी चीज को एक अलग तरीके से सोचते हैं, मैं एक अलग तरीके से सोचता हूँ, तो इसी वजह से फिर आपका बिहेवियरिज्म आया और ये बिल्कुल ठीक था। आप कैसे जान सकते हो किसी के मन में क्या चल रहा है? हाँ, किसी के व्यवहार से फिर भी आप एक बार को पता लगा सकते हैं, लेकिन किसी के मन में क्या चल रहा है उसके कॉन्शियसनेस से नहीं जान सकते, उसके चेतन मन से नहीं जान सकते। इंट्रोस्पेक्शन मेथड यूज नहीं कर सकते आप, क्योंकि ये सब्जेक्टिव है। आज मैं अच्छा हूं, आज मैं खुश हूं, तो मैं एक चीज के बारे में मेरे पर्सपेक्टिव ही अलग होगा, लेकिन अगले दिन अगर मुझे किसी से मैं लड़ाई करके आया हूं, मेरे को किसी चीज में धोखा मिला है, दोस्त ने धोखा, एक्स वाई जेड कुछ भी, तो मेरा पर्सपेक्टिव उस सेम चीज को लेके अलग हो जाएगा। तो ये वेरीफाइड नहीं था। और इन्होंने यही कहा कि अगर हमें साइंटिफिक साइकोलॉजी की तरफ जाना है तो हमें चीजें ऐसी रखनी होगी जिसको हम ऑब्जर्व कर सकें और जो कि वेरीफाइड हो। ठीक है, तो ये भैया आपका व्यवहारवाद में बात आई। उसके बाद बात करते हैं, जब हम व्यवहारवाद की बात कर रहे हैं कि ही defined psychology as a study of behaviour और responses which can be measured and studied objectively. मैंने बताया ना, ऑब्जेक्टिविटी होनी चाहिए, सब्जेक्टिविटी नहीं चाहिए। हमें फैक्ट्स चाहिए, हमें चाहिए कि जो चीज बिल्कुल वेरीफाइड हो, वेरीफाइड, जो चीज वैलिड हो, ठीक है, जो चीज रिलायबल हो, विश्वसनीय हो, हमें वो चीजें चाहिए। हमें चाहिए वो चीजें जिसको हम मेजर कर सकें। तो इस पे बहुत ज्यादा फोकस किसने दिया? बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद ने, फर्स्ट फोर्स ऑफ साइकोलॉजी ने। आई होप आपको व्यवहारवाद अच्छे से क्लियर हुआ होगा माय डियर फ्रेंड्स। आपको मैंने दो स्कूल करा दिए हैं अभी, गेस्टोल्टवाद और आपका बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद। गेस्टोल्टवाद में आपके मैंने चार नाम बताए थे, वर्दमियर, कोहलर, कोफका एंड लेविन। और जब हम बात करते हैं बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद की, तो इसमें आपको नाम जानने हैं जो मेन नाम है हमारे, इयान पावलोव, कुत्ते वाला प्रयोग आपको याद होगा। उसके बाद जो फादर ऑफ व्यवहारवाद यानी कि फादर ऑफ बिहेवियरिज्म कहलाते हैं जेबी वॉटसन एंड स्किनर, जिनका कबूतर वाला था। ठीक है, तो ये तीन नाम मेन याद रखने हैं। चौथा नाम आप साथ साथ में जोड़ सकते हैं थॉर्नडाइक का भी, जिनका ट्रायल एंड रन वाला बिल्ली वाला था एक्सपेरिमेंट। और ये सारे एक्सपेरिमेंट जब हम लर्निंग पढ़ेंगे उसमें बात करेंगे। ठीक है जी, तो दो हमारे क्लियर हो गए। आगे बढ़े, चलिए आगे चलते हैं अपने नेक्स्ट स्कूल पे। ये है हमारा साइको एनालिसिस, मनोविश्लेषणवाद स्कूल। ठीक है, देखिए यहाँ पे जो मनोविश्लेषणवाद है, साइको एनालिसिस है, उसको सबसे पहले तो जानिए किसने दिया। Sigmund Freud was the father of psychoanalysis, यानी कि अगर जनक पिता कहे जाए सिगमन, आ, मतलब मनोविश्लेषणवाद के, तो वो आपके कौन है? सिगमंड फ्रायड, ये है जी साइड में, ठीक है। उसके बाद ये सबसे ज्यादा फोकस किस चीज पे करते थे? ये करते थे सबसे ज्यादा फोकस अनकॉन्शियस डिजायर्स पे। हमारी अनकॉन्शियस माइंड जो है हमारा, उस पे इनका सबसे ज्यादा फोकस रहा। जो आपका साइको एनालिसिस आप पढ़ेंगे इसके बारे में आगे चलकर हम बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे, id, ego, super ego, conscious mind, subconscious mind, उसके बाद अनकॉन्शियस माइंड, ये सारी चीजें जब हम आगे चलेंगे ना, चीजें पर्सनैलिटी के बारे में बात करेंगे तो ये सारी चीजें आएंगी, ठीक है। ये स्ट्रक्चर ऑफ पर्सनैलिटी तो कहलाता है अनकॉन्शियस माइंड जो होता है। तो ये कहते हैं कि he viewed human behaviour as a dynamic manifestation of unconscious desires and conflict. हमारे अंदर ना जो कॉन्शियस माइंड है ना हमारा, वो सिर्फ दस परसेंट है, नाइन्टी परसेंट हमारा सबकॉन्शियस और अनकॉन्शियस माइंड है। हमारी ऐसी चीजें जो हम जानना नहीं चाहते हैं या याद नहीं करते हैं या बहुत नीचे कहीं दबी रहती है हमारे मन में, जो हमारा रेगुलर दिमाग चलता है पूरे दिन तो चौबीस घंटे, वो सिर्फ दस परसेंट है हमारे दिमाग का। नब्बे परसेंट हमारा अनकॉन्शियस माइंड है जिसको हम याद ही नहीं करते हैं। वो आगे आगे जैसे जैसे हम चीजें पढ़ेंगे तो वो हम बातें करते रहेंगे। तो आपको सिर्फ एक चीज याद रखनी है अभी, मनोविश्लेषणवाद के फादर जो हैं वो आपके सिगमंड फ्रायड हैं, ओके जी। और उसके बाद यहाँ पे अनकॉन्शियस डिजायर्स, अनकॉन्शियस डिजायर्स और कॉन्फ्लिक्ट्स या अनकॉन्शियस माइंड के बारे में बात की गई है। अब आगे देखते हैं, देखिए, he founded psychoanalysis as a system to understand and cure psychological disorders, ठीक है। उन्होंने मनोवैज्ञानिक विकारों को समझने और ठीक करने के लिए एक प्रणाली के रूप में मनोविश्लेषणवाद की स्थापना की। किसने? सिगमंड फ्रायड ने। अब बात करते हैं कि, अ, psychoanalysis points, point out three aspects of mind which determines our personality. हमारी पर्सनैलिटी को, हमारे व्यक्तित्व को निर्धारित कर, करने के लिए तीन पहलू थे, ईद, ईगो, सुपर ईगो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, जब हम इसको पर्सनैलिटी पे पढ़ेंगे तो एक एक चीज इसकी बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। ईद, अहम और पराअहम, ठीक है जी। यहां पे मैं आपको इन तीनों का एक एग्जाम्पल दे देता हूं, एक छोटे से एग्जाम्पल से समझा देता हूं। मान लो भैया तीन भाई हैं, ठीक है। अब उन तीन भाइयों में एक की पर्सनैलिटी है ईद, एक की है ईगो और एक की है सुपर ईगो। अब मैं एक एग्जाम्पल से समझाऊंगा तो शायद आपको ये समझ आ जाए कि ईद, ईगो, सुपर ईगो अलग-अलग चीजें क्या होती हैं। अब तीनों भाइयों में झगड़ा हो गया, कॉन्फ्लिक्ट हो गया। साइको एनालिसिस यही तो है, अनकॉन्शियस माइंड के जो कॉन्फ्लिक्ट हैं, जो डिजायर्स हैं, उसी को लेकर तो बना है, ठीक है। तो कॉन्फ्लिक्ट हो गया तीनों के बीच में, और कॉन्फ्लिक्ट ये हो गया कि भैया पिताजी की तो डेथ हो गई है, अब ये जो प्रॉपर्टी है ये तीन हिस्सों में बटेगी।
कैसे कैसे किसके पास जाएगी। तो जो ईद वाला बंदा है, जिसकी पर्सनैलिटी ईद है, ठीक है, वो कहता है कि सारी मेरी, मुझे चाहिए, बाकी कोई नहीं। मतलब जो डेविल होते हैं ना, शैतान टाइप आदमी होते हैं, या जिनको तत्काल आनंद चाहिए, सारा मेरे को अभी चाहिए सारा सुख, है ना, मुझे नहीं पता है कि किसी को क्या होगा, किसकी इच्छाएं कैसी हैं, मुझे चाहिए सब कुछ। तो वो कहता है, वो वहां पे एग्जाम्पल देता है कि मतलब कहता है वहां पे कि मेरे को दे दो सारी प्रॉपर्टी, तुम क्या करोगे अपना, तुम्हारा काम तो चल ही रहा है, ठीक है। अब बात करते हैं ईगो वाले बंदे की। ये ईगो वाला बंदा जो होता है ये मीडिएटर होता है, ये रियल लाइफ में जीना पसंद करता है। इसको रियल लाइफ में तालमेल बिठाने की प्रेरणा रहती है इसके अंदर कि यार ठीक है भाई, ये बड़ा भाई भी तो है हमारा, ये छोटा है, सबके पास अपना बराबर बराबर आ जाएगा। मान के चलो कि भाई साठ गज का मकान है तो बीस इसका, बीस मेरा, बीस बड़े भाई का। तो ये हो गया ईगो वाला बंदा, जिसको रियल लाइफ में जीना, डिफेंस मैकेनिज्म जिसका बहुत अच्छा है, ये ना गलत करते हैं और ना इसी वजह से किसी से डरते हैं, ठीक है जी। ऐसे बंदे आपने देखे होंगे लाइफ में, होते हैं ना, ना कभी रिश्वत ली, ना किसी को लेने दी, अपने काम से काम रखते हैं, अच्छा काम करते रहते हैं, जीवन उनका सुखी रहता है। अब आते हैं जी सुपर ईगो वाले। अब सुपर ईगो इंसान कैसा होता है? सुपर ईगो का इंसान होता है मतलब संत एकदम, जिस वैल्यू वाला, जिसको वो कह रहा है कि भाई एक काम कर, तुम लड़ क्यों रहे हो दोनों, मेरी प्रॉपर्टी भी तू ही रख ले। ईद वाले को कह रहा है कि तू खुश हो जा, मुझे नहीं चाहिए कुछ भी, मेरी प्रॉपर्टी भी तू ही रख ले। ईगो वाला कहता है ठीक है जी, आप अपनी दे रहे हो दे रहे हो, बस मुझे तो मेरा चाहिए। मतलब ये रियल लाइफ में जीने वाला बंदा है कि मुझे मेरा हिस्सा दे दो, मुझे किसी का हिस्सा नहीं चाहिए, जो बन रहा है मेरा दे दो। ईद वाला क्या कह रहा है, मुझे सबका चाहिए। और सुपर ईगो वाला क्या कह रहा है कि भैया मेरे, मेरा भी तू ले ले, मुझे कुछ नहीं चाहिए। बात समझ आई? तीनों में क्लियरिटी हुई आपको? ईद, ईगो और सुपर ईगो, एक एग्जाम्पल दिया मैंने, शायद आपको ये समझ आया। और आगे जब बातें करेंगे इसके बारे में, पर्सनैलिटी के बारे में पढ़ेंगे तो और अच्छे से समझ आएगा। देखो जी, यहाँ पे ये फोटो जो है, हमेशा जब भी हम मनोविश्लेषणवाद की बात करते हैं तो ये फोटो बहुत इंपॉर्टेंट रहती है, क्योंकि ये समझाने में ज़्यादा ईजी रहती है। अब देखिए, बर्फ का पहाड़ है, ये है जी बर्फ का पहाड़ आपका। ये ऊपर जो दिखाई दे रहा है ये दस परसेंट है सिर्फ, इसका जो ये नीचे देखो कितना ज़्यादा जो दिखाई नहीं दे रहा है, इतने नीचे तक है, ये नाइन्टी परसेंट है। तो जो हमारा अनकॉन्शियस माइंड है जो दिखाई नहीं देता है वो नाइन्टी परसेंट है, और जो दिखाई देता है वो टेन परसेंट है। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है कॉन्शियस माइंड ये हो गया आपका, फिर ये सबकॉन्शियस माइंड हो गया, और अनकॉन्शियस माइंड ये सबसे ज्यादा हो गया नीचे तक बिल्कुल, ठीक है ना। देखिए यहाँ पे लिखा भी हुआ है human mind has three parts, conscious, unconscious and subconscious. Conscious level क्या होता है? Deal with our awareness level, ठीक है, डेली डेली अवेयरनेस लेवल जो हमारा होता है। सबकॉन्शियस माइंड क्या होता है, अगर हम कुछ भूल गए हैं तो हमें एकदम से याद आ जाती है, regain the memory at any time. भाई मैं भी किसी से जाके कहूँ अरे यार तू भूल गया, मैंने तुझे कल कहा था, अरे हाँ यार मैं भूल गया था, मेरे को तो याद आ गया, हाँ बिल्कुल कहा था, ये ले भाई अपने सौ रुपये पकड़ या जो भी एक्स वाई जेड। अब आते हैं हम अनकॉन्शियस पार्ट पे। Unconscious part of mind deals with the suppressed feelings of one's life. आपको पानी से डर लगता है, आप हमेशा तो नहीं सोचते, लेकिन हाँ अगर कभी जीवन में आपने एकदम से तेज समुंदर देख लिया या तेज गंगा का फ्लो देख लिया बहते हुए, तो आपको एकदम से डर लगेगा। तो जो बिल्कुल यहाँ कहीं नीचे छिपा हुआ है आपका डर, या मान के चलो आप कभी किसी से प्यार करते थे, लड़का लड़की किसी से भी एक्स वाई जेड, और वो बड़े वैसे तो आप भूले बैठे हो, लेकिन बहुत दिनों बाद आपको उसकी झलक आ गई, एकदम से दिल धड़कने लगता है, एकदम मतलब नर्वस हो जाता है आदमी। तो ये हमारा क्या है? ये हमारा है अनकॉन्शियस पार्ट, और हम अपने अनकॉन्शियस पार्ट को 90% लेके चलते हैं। जो हमारा कॉन्शियस पार्ट है ना, वो तो सिर्फ 10% है। ठीक है, ये इसकी हिंदी है, हिंदी में जिसको पढ़ना है वो हिंदी में पढ़ लेना है यहाँ से। ठीक है जी, I hope आपको मनोविश्लेषणवाद क्लियर हुआ होगा। व्हाट इज मनोविश्लेषणवाद, स्कूल्स ऑफ साइकोलॉजी की बात करते हैं। अब आते हैं हम नेक्स्ट पे। ये बहुत सिंपल है, ये बहुत सिंपल चीज है। मानवतावाद, मानवतावाद की जो शुरुआत की वो अब्राहम मैस्लो, हम पढ़ेंगे नीड ऑफ हायरार्की में इनकी जो नीड ऑफ हायरार्की इन्होंने दी थी, और कार्ल रोजर्स। ठीक है, ये दो नाम याद रखने हैं जब मानवतावाद आते हैं, मानवतावादी आते हैं तो ये दो नाम आपको बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखने हैं। अब्राहम मास्लो का आपने सबने नाम सुना होगा, नीड ऑफ हायरार्की में इनकी प्रॉपर एक नीड ऑफ हायरार्की दी हुई है ना, बेसिक से लेके एडवांस पे जब हम जाते हैं। अगर मैं बात करूँ तो मैं बता देता हूँ आपको, साइकोलॉजिकल नीड्स होती है हमारी, सेफ्टी नीड्स होती है, बिलोंगिंग नीड्स होती है, सेल्फ स्टीम और सेल्फ एक्चुअलाइजेशन। इस तरीके से पांच कैटेगरी में अब्राहम, अब्राहम मास्लो ने हमारा क्या डिवाइड किया है, मैस्लोस हायरार्की ऑफ नीड। उसके बाद कार्ल रोजर्स, तो इन दोनों ने मिलकर कहा कि भैया हम अनकंफर्टेबल है बहुत ज्यादा, हाईली हाईली अनकंफर्टेबल है, किससे, साइको एनालिसिस और बिहेवियरिज्म, व्यवहारवाद और मनोविश्लेषणवाद से हम बिल्कुल भी सहमत नहीं है। क्यों सहमत नहीं है, देखिए मैं बताता हूं क्यों सहमत नहीं है। क्योंकि वहां पे कंट्रोल्ड फोर्सेस हैं, आपको कंट्रोल्ड किया जाता है। अगर हम बात करें साइको एनालिसिस की तो वहां पे आपको फोर्स किया जाता है अनकॉन्शियस माइंड, ये बता बता के कि unconscious mind, id, ego, super ego, आप ये सोच रहे हो, आप किसी से घृणा करते हो, आप प्यार करते हो, आपको कंट्रोल किया जा रहा है एक फोर्स के द्वारा। अगर हम बिहेवियरिज्म की बात करें तो आपको कंट्रोल किया जा रहा है वहां के एनवायरमेंट, क्योंकि व्यवहारवाद यही तो कहता है कि बाहर जब बंदा निकलेगा उसका व्यवहार कैसा होगा, ठीक है ना, तो वहां पे एनवायरमेंट में आपको कंट्रोल किया जा रहा है। लेकिन मानवतावादी जो हैं, ह्यूमनिज्म जो हैं, वो कहते हैं कि भैया छोड़ दो इंसान को, बिल्कुल खुला छोड़ दो एकदम, forced on individual free will, personal growth and self self actualization. किसी चीज की भी फोर्स मत करो उस पर, किसी चीज का भी, उसको फोकस करने दो इंडिविजुअल फ्री विल, उसका जो मन है वो करे। देखिए यहां देखिए, यह मनुष्य को स्वतंत्र एजेंटों के रूप में देखता है जो अपने स्वयं के जीवन को नियंत्रित करने में सक्षम थे, नियंत्रित होने के विपरीत।
ये अपोज करते हैं, they oppose to be controlled, कि हमें किसी भी चीज में कंट्रोल नहीं है। इंसान अपनी चॉइसेस दो है खुद बना सकता है, अपने गोल्स खुद सेट कर सकता है, ठीक है, और उनको अचीव करने के लिए खुद, मतलब उसे खुद पे छोड़ दो। मानवतावादी की सोच सिर्फ ये है कि इंसान को उसको खुद पर छोड़ दीजिए, वो कर लेगा। देखिए यहां पे बात करते हैं आपके अब्राहम मैस्लो और कार्ल रोजर्स। तो ये आपके कार्ल रोजर्स हैं, ये आपके अब्राहम मैस्लो है। फोटो मैं इसलिए दिखा रहा हूँ क्योंकि वहां पे डाल नहीं पाया था, कंटेंट ज्यादा आ गया था, और फोटो देख के थोड़ा सा आपको रहता है कि हाँ ये कैसे दिखते थे, ये कैसे दिखते थे। और इनके बारे में, अब्राहम मास्लो के बारे में तो हम इनकी जो नीड ऑफ हायरार्की है उसके बारे में भी आगे चल के बात करेंगे, ठीक है जी। चलिए अब अगला लेते हैं last school of psychology, cognitive perspective. ये आपने बहुत ज्यादा पढ़ा होगा, पियाजे और वाइगोट्स्की के बारे में आपने बहुत ज्यादा सुना होगा। पियाजी, पियाजे जो हैं आपके, जीन पियाजे आपके स्विस साइकोलॉजिस्ट हैं, स्विट्जरलैंड से बिलोंग करते हैं, और लेन वाइगोट्स्की वो आपके बिलोंग करते हैं रशिया से, ठीक है। ये चीजें जो मैं बोल रहा हूँ ये भी लिखते रहा करो, क्योंकि ये सारी चीजें जो मैं पढ़ा रहा हूँ बस वही नहीं, जो साथ साथ में बोलता हूँ ये सब भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो इन दोनों ने किस पे काम किया? इन दोनों ने भैया काम किया आपके कॉग्निशन पे, संज्ञान पे, संज्ञानात्मक उस पे। और देखिए कॉग्निशन क्या कहता है, it involves thinking, understanding, perceiving, memorising, problem solving करना किसी को भी, and a host of other mental process by which our knowledge of the world develops and making us able to deal with the environment in specific ways. यहां पे कॉग्निशन ये कहता है कि हम जितनी भी चीजें करते हैं ना, एक तरह से लर्निंग बाय डूइंग जो हो गया या कंस्ट्रक्टिविज्म जो हो गया, करके सीखना, वो सारी चीजें आपकी यहाँ पे संज्ञानात्मक मनोविज्ञान, संज्ञानात्मक पर्सपेक्टिव में आती है, कॉग्निटिव पर्सपेक्टिव में, ठीक है। यहाँ पे आपका थिंकिंग पार्ट आ गया, अंडरस्टैंड करना किसी को, पर, परसीव करना, मेमोराइज, याद रखना चीज़ों को, प्रॉब्लम सॉल्विंग, किसी चीज़ को अपने हिसाब से उसको एक्स वाई जेड करके प्रॉब्लम सॉल्व करना, वो सारा कहाँ गया आपका कॉग्निशन, कॉग्निटिव साइकोलॉजी में। मॉडर्न कॉग्निटिव साइकोलॉजिस्ट जो हैं उनके व्यू में human being as a actively constructive their minds through their exploration into the physical and social world, और इसी को हम कंस्ट्रक्टिविज्म कहते हैं। खुद करके एक्सप्लोर इनटू फिजिकल वर्ल्ड, अपने दिमाग का कंस्ट्रक्ट करता है वो किसमें, फिजिकल वर्ल्ड में, अपने आप को खुद एक्सप्लोर करता है। बच्चा मिट्टी में खेल रहा है, मिट्टी में खेलता खेलता वहां पे वो क्या करता है, एक घर बना देता है। तो वहां पे उसने चीजें सीखी कई सारी कि अगर घर बनाना है तो मुझे पहले नींव मजबूत करनी होगी, एक्स वाई जेड बहुत सारे हैं। बच्चा ईंट में पहिए लगा देता है, उसको गाड़ी बना देता है। किसने बताया? किसी ने नहीं बताया, उसने खुद सीखा है। तो कहाँ सीख रहा है? एक्सप्लोर कर रहा है अपने आप को, खुद कंस्ट्रक्ट कर रहा है, कहाँ पे? फिजिकल वर्ल्ड में। और यहाँ पे सोशल वर्ल्ड और फिजिकल वर्ल्ड इसलिए है कि जब हम, अ, कंस्ट्रक्टिविज्म की ज़्यादा बात करते हैं तो पियाजे कहते हैं कि भैया बच्चा जो है अपने दिमाग से सीखता है, लेकिन यहाँ पे वाइगोत्स्की ये कहते हैं कि नहीं, बच्चा समाज में सीखता है, बच्चा अपने छोटे और बड़े, जैसे बच्चा किसी अडल्ट के पास गया और उन दोनों का जो कम्युनिकेशन है, उन दोनों का जो इंटरेक्शन है, उससे बच्चे का विकास होता है। उसके विपरीत जो है पियाजे ये कहते हैं कि नहीं, बच्चा करके सीखता है, बच्चा खुद सीखता है। ठीक है। अच्छा जी, बात करें आपके, ये जीन पियाजे हैं आपके, जीन पियाजे ये आपके स्विस यानी कि स्विट्जरलैंड के साइकोलॉजिस्ट हैं, और ये आपके लेव वाइगोत्स्की हैं, ये बिलोंग करते हैं आपके रशिया से। ठीक है, ये दोनों चीज़ें भी आपको याद रखनी है, यहाँ से भी ऐसे पूछा जा सकता है, कई बार क्वेश्चन बन जाता है। इन दोनों के चेहरे भी मैं आज दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता रहे। देखिए यहाँ पे लास्ट कंक्लूड कर लेते हैं चीज को। In other words, while Piaget children actively construct their own their own minds, Vygotsky took a view that mind is jointly culture construction and emerge as a result of interaction between children and adults. जहां पे पियाजे कहते हैं कि बच्चे सक्रिय रूप से अपने दिमाग का निर्माण करते हैं खुद, पियाजे जो कहते हैं वो कहते हैं बच्चे सक्रिय रूप से अपने दिमाग का निर्माण करते हैं, वहीं वाइगोत्स्की कहते हैं कि नहीं, बच्चों और वयस्कों के बीच बातचीत का परिणाम जो है उसका जो रिजल्ट आता है उससे बच्चे का विकास होता है। तो ये है आपका कॉग्निशन साइकोलॉजी। ये भी हम बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, जिसमें पियाजे की स्टेजेस वगैरह बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारी जहां से क्वेश्चंस बनते हैं, वो सारा हम आगे आने वाले टाइम में पढ़ने वाले हैं। So these are the seven school of psychology, और I hope आपको ये सातों समझ आ गए होंगे। अगर नहीं आए हैं समझ, दोनों video, second and third video एक बार दोबारा से अच्छे से देख लेना। कोई भी चीज़ नहीं छोड़ी है मैंने इसमें स्कूल ऑफ साइकोलॉजी पढ़ाने में। बाकी आपको फंक्शनलिज्म और स्ट्रक्चरलिज्म अलग से क्लास में इसलिए पढ़ाया था क्योंकि वो आगे आने वाले टाइम में यूज़ नहीं होने वाले हैं, और ये जितने पांचों स्कूल्स हैं इनके बारे में हम अलग से भी पढ़ेंगे। मनोविश्लेषणवाद की बात करें, संज्ञानात्मक विकास की बात करें, या जितने भी आपके स्कूल है व्यवहारवाद, इनके सब के बारे में हम अलग से भी बात करेंगे। ठीक है जी। अगर आपको ये पसंद आई है वीडियो तो भाई लोग वीडियो को लाइक करें और शेयर ज़रूर करें दूसरों के साथ। मैं फिर वही कह रहा हूँ, आपकी मोटिवेशन मेरी मोटिवेशन बन के आती है, और मैं इतनी मेहनत करके आ रहा हूँ आपके सामने, पूरा पूरा दिन लग जाता है मेरे को इस तरीके का सिंपल सा कंटेंट आप लोगों को देने में, ताकि आपको लैंग्वेज भी समझ आए और आपको ये भी पता लगे कि भाई हाँ चीज़ है क्या। ठीक है, तो भाई अगर आपको इसकी पीपीटी चाहिए तो वही है, KVS PRT के कोर्स में आप एनरोल कर सकते हैं, वहाँ पे आपको इसकी पीपीटी मिल जाएगी। अदरवाइज आप स्क्रीनशॉट्स वगैरह भी ले सकते हैं इन चीज़ों के, और वहाँ से भी आप पढ़ सकते हैं। ठीक है जी, चलिए एवरीवन, बाय, टेक केयर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कल विद अनदर टॉपिक।